चलिए स्वागत करते हैं आप सभी को हमारा आज का ठाटा इंडियन प्रिमियर लीग के एक जबन दस्त हेट टू हेट राइवलरी मैच पर जहां पर फेस करने जा रहे है रोयल चालेंजर्स बैंगलोर और उनके अगेंस्ट खेलेंगे चन्नाई सूपर किंग से एक बहुत य च्टेडियम से आज का ये मैच हमारा सूपर ओवर प्रेडिक्शन गेंपले आप सभी फैंस के लिए लाए हम लोग प्रेडिक्ट करेंगे कौन जित से जीते हैं आज का ये मैच एक सूपर ओवर के जरीए मैच शुड़ होने के पहरे स्टैट्स थोड़ा बता देते हैं आर्सी भी जो है रॉयल चलेंज बेंगलो दस मैचेस खेलके पांच जीत पाच हार दस पॉइंट पर छे नंबर पोजिशन पर है और चिन्नाई सुपर किंग्स का नया कप्तान वापसी लेते हुए कप्तान सी महिंदर सिंग धोनी नौ मैचेस खेलके तीन जीत छे हार छे पॉइंट पर नौ नंबर पोजिशन पर है यहाँ पर दोनों टीमों के कप्तान फाफ डुप्लसी और चिन्नाई के महिंदर सिंग धोनी आएंगे टॉस के लिए हम लोग देख लेंगे कौन जीतेगा आज का यह टॉस प्रेडिक्शन कर लेंगे टॉस का फैफ डुप्लसी कोईन को उछालते हुए यहाँ पर हेड्स की पुकार दोनी द्वारा यहाँ पर हेड्स का कॉल और यहाँ पर चॉट डॉस जीत चुका है महिंदर सिंग धोनी कौन जीतेगा यहाँ पर देख लेंगे हम लोग क्या डिसिशन देते हैं धोनी धोनी ने यहाँ पर बैटिंग गेम बाज है मुहम्मद सीराज जिनको बॉल दिया है फैब डुकलसी ने पहला इनिंग्स कर रहे है यहाँ पर पहली गेंद रविंदर जदेजा को और पहला ही गेंद एक जम हवा में काटते हुए यहाँ पर बहुत ही बैटरी इन स्विंग मुहम्मद सीराज द्वारा पहल बॉल में चक्माखा गए जैसे रविंदर जदेजा डाट के साथ शुड़ू करता हुआ ओ इनिंग्स सूपर उपर का पहला इनिंग्स यहाँ पर वाई चैलेंजर बैंगलोर का दूसरा बॉल यहाँ पर और इस बार लेट कट खेल दिया है गैप में से लेकिन वहाँ पर सिर्फ और सिफ एक रन मिलेंगे दो गेंदों में एक रन यहाँ पर महिंदर सिंग धोनी पेस करेंगे अभी रविंदर जदेजा को देख लेंगे हम लोग क्या होने वाला यहाँ पर काप्तन माहिंदर सिंग धोनी जिनके उपर बहुत बहुत उमीदे है यहाँ पर आज की इस मैच पर फेस करेंगे मोहमद सिराज का तीस लीग गेंद और इस पर खेल दिया है गैप के बीच में से पूरा बल्ला घुमाते हुए यहाँ पर महिंदर सिंग धोनी दुआला एक चो का पाईली जेन की इस करते ही लला घुमाया उड़ी पाकत के साहाँ पर महिंदर नि मान Know यहाँ अपना यहां पर प्रेजन्स फील कराते हुए यहां पर महम्मद सिराज को पाज गेंदों तीन गेंदों में पाच रन बठोर दिये हैं यहां पर चौथी गेंद फेस करें महिंदर सिंखोंली फ्लिक कर दिया यहां पर लेक साइट की ओल लेकिन फील्डर वहाँ पर गेंद करेंगे रविंदर जदेजा को चौके या चक्के की सक्सरूरत यहां पर और रविंदर जदेजा ने इसमार खेल दिया है वाट अ श्रॉक लवली कवर ड्राइब बीच में से एक दम सीधे चौका अच्छा लेक डाइव वहां पर तैब डुपलसी दुआरा लेकिन बहुती ज़ादा लेट हो गए थे वहां पर बहुती बैटरी बैटिंग किया है यहां पर रविंदर जदेजा ने पाचवी गेंद पर पूरा चमाट मार दिया जैसे की बॉल को कवर के बीच में से निकाल दिया है चौका दस रन पाच गेंदों में आखरी गेंद सुपर पर के पहले इनिंग्स का रविंदर जदेजा को और इस पर कट कहल दिया है शौट मार दिया है गैप के बीच में से चोका निकल लिया है यहां पर रोट चौदर रनों बनाके यहां पर खतम करता है चन्नाइस सूपर किंस अपना पहली बारी बहुत ही बैतरीन पार्टनर् थोड़ा डिफिकल्ट होगा थोड़ा प्रेशर रहेगा यहां पर रॉयल चैनलिजर्स बैंगलोर के टीम में यह चौपंदरा रन एक ओवर बेपनाना कुछ भी नहीं है लेकिन गेम बाजी बहुत मैटर करेगा यहां पर क्यूंकि पहले बैटिंग करते हुए यहां पर फील जो है वो थोड़ा बैटिंग पिच बन गया था जिसके करण इसके बाद जो है थोड़ा बाल स्विंग करने की कोशिश है यहां पर जरूर हैगा चन्नाई सुपर किंग्स का यहां पर मिचल सैंटनर है मुकेस चौधरी है डुएन प्रेटोरियस है अच्छा बोलर इंग ब यहां पर विराक कोली यहां पर उतर रहे है फाइनल एनिंग्स बल्लेबाजी करने के लिए और डुएन प्रेटोरियस को डोनी ने बॉलिंग करने का पैसला दिया है यहां पर पहला गेंद करेंगी यहां पर फैब टुपलसी एट स्ट्राइकिंग एंड पंदरा रंच है छे गेंदों में पहली गेंद पे यहां पर फैब टुपलसी ने शॉट लगाने की कोशिश किया था लेकिन शुरू करेंगे रॉयल चलेंजर्जर्स बैंगलोर भी एक डॉट बॉल के साथ अच्छा बॉलिंग वहां पर वाइड लेंद पर बॉल किया था जिसके कारण ठी दिया है कफर के और यह सीधा चक्का पहला चक्का इस मैच का लगा दिया है यहां पर साथ टुपलसी जो कि हम लोग कह रहे हैं तब ही यहां जो बल्ले बाजी करने का लाइन अप है जो शमता है उससे यह 14 रन बनाना कोई बरी बात नहीं होगा एक और दूसरी ही गेंद प योरकर डल के इंस्विंग करवाया बहुत ही बैतरीन बापसी यहां पर प्रिटोरियस द्वारा तीन गेंदों में नो रोनों की प्रयाजन चौती गेंद खेल दिया है यहां पर और सीरे रविंदर जबेजा वहां पर मौझूद एक रन भी निकालने नहीं दिया और दूस प्रिट्रा बॉल वाइड यॉरकर लो लेंद बॉल था और यहां पर इस गेंद के डॉट के साथ मैच जीत चुक्वा है चन्नाई सुपर किंग्स अल्रेडी लग रहा क्योंकि नो रन तो बनाना ना मुनकिन है गेंदों में अगर नो बॉल नहीं होता है भाया और इस पर केल दिया है उपर से दोबारा से फैब डुपलेसी और ये चक्के के साथ खतम होगा बारा रन तीन रन से हार चुके हैं यहां पर फैब डुपलेसी और उनके टीम रॉल चैलेंजर्जर्स बैंगलोर चैन्नाई सुपर किंग्स के लिए प्रेडिक्शन के हिसाफ से बाक बैंगलोर कोशिश किया बहुत ही बहुत ही बहतरी फैब डुपलेसी का कोशिश था लेकिन अंतक पकर के नहीं रख पाए बालिंग बैटिंग को जिसके करण यहां से मिस हो चुका है बहुत ही बड़ा चलिए अब सभी को अगर हमारे ये सूपर अबर प्रेडिक्शन गेम जरूर बताएगा आपका सोच क्या है यहां पर आपका क्या प्रेडिक्शन होगा इस मैच के बारे में जरूर हमें बताएगा कमेंट सेक्शन पर और अब सभी फैंस के लिए चिंटना ही और अल्चलिंजर बेंगलोर के फैंस के लिए मर्चिंडाइज लिंक दिया गया डि अगले मैच पर तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, गुडबाई, गुड़नाइट